वही मैं कह रही डंक से नहीं बनी है आप आजाए ना मन्स पे मुझे बताते रही है यहां की सड़क की तो यह स्थिति है कि गड़ करी जी जो मंत्री हैं जो सड़क बनवाते हैं उनको आकर माफी मांगनी पड़ी आपके सामने यह बात है आप सोचिए इतने सारे घोटाले बच्चों के पोशन में घोटाला मिड़े मील में घोटाला सर्विश इक्षा ब्यान में घोटाला स्कॉलर्शिप में घोटाला भरती पर इक्षाओं में घोटाला तो बच्चों का भविश्य क्या है आप बताएए बहन आप ऐसे कर रही है क्या भविश्य है आप अपनी बच्चों के लिए मेहनत करती है कि नहीं मेहनत करती है मेहनत से उनको उनका पालन पोशन करती है तमाम दुनिया भर की समस्याए होती है लेकिन माबाप क्या चाहते है कि बच्चे की परवरिश ठीक धंग से हो, बच्चे आगे बढ़ें लेकिन आपको अंधकार ये अंधकार दिख रहा है जब आपके स्कूल में पोशन पर घोटाला हो रहा है जब स्कॉलर्शिप पर घोटाला है जब भरती की परीक्षाओं में घोटाला है तो बिचारा नौजवान करे क्या स्कूल करता है पढ़ाई करता है अच्छे अच्छे अंक भी लाता है आगे जाकर फीज भरता है ट्यूशन करेगा भरती परीक्षा के लिए तयारी करेगा बिचारा माँबाप कभी कभी घर से बाहर भी बेज़ देते हैं कहीं पर टूशन सेंटर में किसी शहर के अंदर की जा बिटा पढ़ ले अच्छा भविष्य बनेगा अब फिर क्या होता है उसमें घोटाला हो जाता है हर स्तर पर घोटाला तो बिचारा परीक्षा देता है परीक्षा में पास भी हो जाता है लेकिन न्यूकती नहीं होती क्योंकि घोटाला हो जाता है सब कुछ बंद हो जाता है तो जब अगली पीडी आने वाली पीडी के लिए भी कुछ भविशे में दिख नहीं रहा है उमीद ही नहीं रही तो आगे कैसे बढ़ पाओगे आपका विकास कैसे हो पाओगे सबसे बड़ा व्यापम का जो घोटाला हुआ यहां पता नहीं कितने लोग मर गए उसमें किसी ने इंक्वाइरी जांस तक भी नहीं कराए और वही सरकार चली जा रही है मान अर्मदा पे घोटाला महाकाल में घोटाला मंदिर में जो मूर्तियां लगाई है उस पर भी घोटाला तो ठक नहीं गए हो आप ठक गए हो ठक गए हो ना क्योंकि आखर देखिए जो नेता होते हैं राजनीती में आते हैं किसलिए आते हैं ज्यादा तर तो ये भावना रखके आते हैं कि कुछ सेवा करेंगे आपको आगे बढ़ाएंगे और आपको भी उनसे कुछ उमीद रहती है कि ठीक है ये मेरे गाउं का एक नेता है हम आए मेरे करेगा है की नहीं लेकिन जब आपको दिखता है कि चाहे कुछ भी मंच पे आकर कुछ भी कह रहे है आपको कुछ भी कहानिया सुना रहे है लेकिन सचाई इनकी कुछ और है जब आपको दिख रहा है कि सालों से दस सालों से आपकी सलक नहीं बन पा रही है जब आपको दिख रहा है कि यहां नर्मदा मैया में इक होटाला हो रहा है आपके बच्चे आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं यहां से पलायान करके चले जा रहे हैं बड़े बड़े शहरों में भटकते हुए नौकरी ढूनने के लिए तो क्या आप नहीं सोचते कि बहुत हो गया है कि अब सरकार बदलने का समय आगया है जिरोंने ब्रश्टाचार किया है उनको सबक सिखाने का समय आगया है और एक ऐसी सरकार लाने का समय आगया है जो आपके लिए